हमने कल पढ़ा था कैसे प्रजयन इंडेफिनेट की प्रैक्टिस करनी है और कैसे प्रजयन इंग्लिश बोलने में हम जब इंग्लिश बोलते हैं तो हमें सबसे पहले क्या चीज़ चाहिए होती है प्रैक्टिस है ना मैं तो प्रइक्टिस कैसे करोगे जब उसको बोलों जब चीजों को अंडरेस्टेंड करोगे किंगिंग्लिश में उसको सुचना है पहला काम तो मैंने क्या कहा था है Esse I.Work ौइ समझना है ही को ही समझना है सी को सी समझना है कि मैं लटकी नहूंग क्या है शी उसके बाद हमने पड़ा कि जो खाता है ना मैं सोता हूं मैं रोता हूं इसको हमने यह नहीं सब्सक्राइब कि मैं खाता हूं आइड़न एड़न प्लेग डो रण थर्ड चीज हमने यह पड़ी थी जो भी आप काम कर रहे हो उसको किस तरह से आयम लगाने आगे वर्ब की फ्रस्ट आइज यूज कर दिना आयम प्लेइंग आयम सेंगिंग आयम डांसिंग आयम कुकिंग इस तरह से आपने को बनाना है त आज जो आपने प्रैक्टिस करनी है वो करनी है पास्ट इंडेफिनेट की यह तीन सेंटेंस जो हैं यह काफी यूज होते हैं स्पीकिंग पर्पस के लिए ओके तो फर्स्ट टेंस को सा था स्पीकिंग के लिए जो पहला था प्रजैंट इंडेफिनेट ठीक है सेकेंड को स ता तो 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 आपने माइंड में यह सोचना है मैं आई मैं आया मैं गया मैं खाना खाया मैं सोया मैं हंसा मैं चला मैं दोड़ा ओके इसको आपने आप इंगलिश में बोलना है हो वाप की सेकिंड फॉर्म ओके वाप की सेकिंड फॉर्म बोलो एट एट वैंट रैट रैट ओके वाप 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 सेंड लाप ररें değild धॉर्म प्रियूरंग ब्रेंख सेक्ट्रह मैं क्वाप होग वैंट अग्य को आजब डर्मॉर्म यह समीनला उदूह I ate, मैं गया, I went, मैंने पड़ा, I read, मैं चला, I walked, मैंने बेजा, I sent, मैंने द्रेंक क्या था पी न, तो पिया, I drank, समझ में आया, इसी तरह से आपने माइंड में यही सोच रहा है, एट, went, I ate, I went, I rent, I walked, I sent, I drank, ओके, आप जो भी चीज चाहते हो, है न, आप क्या चाहते हो, आप डोड़ना चाहते हो, आप बोलना चाहते हो, आप वाक करना चाहते हो, है न, तो चाहना क्या होता है, I want, ठीक है बस, I want to, आगे लगा दो इसके, I want to run, I want to walk, I want to love, I want to play, I want to run, I want to cook, ठीक है, आप जो भी करना चाहते हो, बस, आपने का लगाना, I want to के आगे जो करना चाहते हो, वो आपकी form लगा दो, simple, ये क्या हो जाएगा आपका, चाहना, मैं ये चाहता हूँ, क्या चाहते हो, दोड़ना चाहते हो, तो run लगा लो, I want to run, I want to go, I want to sleep, I want to walk, okay, I want to play, I want to laugh, I want to weep, जो भी आप चाहते हो, बस, I want to लगाना, उसके आगे जो की form लगा दो, simple, 100 box of form यूज करो इसमे, I want to, अगर आप देखना चाहते हो, I want to see, है न, मैं मूवी देखना चाहते हो, I want to watch movie, मैं स्कूल में जाना चाहते हो, I want to go school, मैं पढ़ना चाहते हो, I want to study, मैं सीखना चाहते हो, I want to learn, okay, मैं दोडना चाहते हो, I want to run, समझ में है, मैं जम्मू जाना चाहते हो, I want to go, जम्मू, कि मैं सारा दिन पढ़ना चाहता हूं आई बांट टू स्टड़ी ऑल डे है ना होल डे है यह आल डे होल डे मतलब आप जो भी करना चाहते हो आपने वर्प की फार्म लगा देनी आगे होई अब मैं यह करना चाता था ठीक है मैं खेला चाता था आई वांटीड टू प्ले ठीक है क्या लोग यहां पर आई वांटीड टू प्ले बसागे लगा दो आई वांटीड टू रन आई वांटीड टू वाक आई वांटीड टू स्लीफ आई वांटीड टू कुक मतलब जो भी आप करना चाते थे मैं खाना चाता था आई वांटीड टू इट मैं मोमोज खाना चाता था आई वांटीड टू इट मोमोज आई आई वांटीड टू ग ठीक है मैं सोना चाहता था रुपर जो काव करना चाहते थे वर्ग की फॉर्मस आपको पाता होना चाहिए तो आई वांटी टू लगा के उसके आगे वर्ग की फॉर्म लगाओ तो वह आपका एक प्रॉपर संटेंस बन जाएगा और इसकी आपने डेली प्रैक्टिस भी करनी ठीक है अब आप जो करना चाहते थे मैं पढ़ना चाहता था अधाना चींगना चाहता था में सिखना चाहता था आई-वांटी सुष्ट कहल यह करना चाहते हो उस उसके वांट लगाना है जो करना चाहते थे उसके पीछे क्या वांटेड सेपल वांट और वांटेड का समझ में आया यह आपके उसके स्पीकिंग के लिए काफी हट मिलेगी परते यह अगर अगर आको किसी चीज की जरूरत है तिक हैं हम जरूरत होती है न जैसे मुझे पैन की जरूरत है ठीक है क्या लगाए आपने नीड आई नीड अए आई टू रन आई टू अए टू लीव आई टू वा कि आ आई टू नीड तो दूप अधर आपको जिसकी ज़रूरत है आपको बांगने की जुरूरत है I need to run, I need to walk, I need to sleep, I need to walk, I need to cook, ठीक है, एसी तरह से आप वर्ब की फाम लीजिए और इसके आगे लगा लेए तो जो भी जुरूरत है आपकी को करिए और इसको speaking में भी लाइए, ठीक है, बोलिए इसकी, practice कीजिए, मैं करता हूँ, मैं करना चाता हूँ, मैं करना चाता था, मुझे इसकी जुरूरत है, ठीक है, I need, I need, देखो, I need, यहाँ पर, A pen, A का मतलब जाए, A, I need a pen, है ना, अब इसमें आर्टिकल का भी यूज़ हो गया, I need a pen, I need a notebook, है ना, समझ में आरहा है, इसी तरह से आपने इसकी practice कर लिए, वह अपकी form लेकर के, बनाईए sentence, काफी सारे sentence बनाओ, इसके आप, want वाले बनाओ, wanted वाले बनाओ, और need वाले बनाओ, ठीक है, मुझे, running करने की, मुझे दोड़ने की जुरूरत थी, मुझे चलने की जुरूरत थी, थी means, needed, ओके, needed, मुझे, खाना बनाने की जुरूरत थी, I needed to cook, walk, run, eat, speak, go, laugh, cry, leave, कुछ भी, ठीक है, मुझे, खाना बनाने की जुरूरत थी, चलने की जुरूरत थी, running करने की, दोड़ने की जुरूरत थी, खाने की जुरूरत थी, बोलने की जुरूरत थी, जाने की जुरूरत थी, हसने की जरूरत ही चिलाने की जरूरत ही रोने की जरूरत थी आपको जिस भी चीज की जरूरत थी I need to, I'll ready to work I'll ready to run I'll ready to eat I'll ready to speak okay चलिए तो इसकी भी आप practice कीजे और इसकी भी practice करते हैं तो यह tenses की indefinite, tenses continues, ठीक है, present indefinite, present continues, possible thing, want, wanted, need or needed, ओके, want चाता, और wanted, चाता था, need, जरूरत, needed जरूरत थी, ओके, इन चारकी प्रेक्टिस करते हैं, तो आज की लिए इतना ही, तो इसकी प्रेक्टिस सबसे पहले करेंगे, जरागे बाँ पढ़ेंगे,